वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं क्या Paul HEYMAN ज्वाइन करते हुए दिखाई दे सकते हैं Solo Sikoa को, इसके बारे में, एंड क्या CM Punk जीते हुए दिखाई देंगे मनी इन द बैंक 2024, इस बारे में बात करने वाले हैं। बात करने वाले हैं भाई साहब जो कि अभी स्पेशली अपडेट देखने को मिल रहा है Finn Balor के फेस टर्न को लेकर, तो काफ़ी कुछ अपडेट्स होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और जिस किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके, सो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। सो टॉपिक की शुरुआत करते हैं first of all Matt Hardy को लेकर। तो Matt Hardy से रिलेटेड एक काफ़ी फनी अपडेट देखने को मिल रहा है। फनी अपडेट यह है कि भाई Matt Hardy की तरफ से काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्वीट, ये मतलब ट्वीट एक तरीके से देखने को मिला, उनकी तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट है कि Matt Hardy जो टीएनए के अंदर आज हमें देखने को मिले वो उनका बस एक वन टाइम अपीयरेंस था, यानी कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट Matt Hardy ने साइन नहीं किया है, ना ही टीएनए के साथ में, ना ही ऑल एलीट Wrestling के साथ में, और WWE के साथ में तो ना ही साइन करे तो बढ़िया रहे। तो अभी किसी कंपनी के साथ में Matt Hardy नहीं है। Matt Hardy स्टिल अभी भी फ्री एजेंट है। सो आई होप टीएनए वाले जल्दी से जल्दी इस बंदे को पकड़ ले और फिर छोड़े ना, क्योंकि यही बंदा वहीं पे रहना चाहिए, दूसरी किसी कंपनी में दिखाई ना दे तो बहुत बढ़िया रहे। ऑल एलीट Wrestling के अंदर जा सकता है भले से, बस WWE के अंदर बस ना दिख जाए वही ठीक रहेगा। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है भाई सब शेमस को लेकर। अब शेमस का हाल क्या है आप लोग को पता ही है। शेमस हमें जब रिटर्न करते हुए दिखाई दिए, उनका जो पेट था वो निकल गया था। पेट निकलने की वजह से मतलब थोड़े मोटे दिखाई दे रहे थे, उस वजह से भाई इंटरनेट पे लोगों ने बहुत ही खतरनाक मजाक बना दिया शेमस का। तो भाई शेमस का हो गया है दिमाग ख़राब और शेमस लगातार अब जिम के अंदर बैठे हैं और वहाँ पर हार्ड ट्रेनिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, मतलब पूरी खतरनाक ट्रेनिंग के अंदर लगे हुए हैं। जिस तरीके का फैंस का यहाँ पर ट्रोल देखने को मिला है, जिस तरीके से फैंस ने मजाक उड़ाया उनके मोटेपन का, अब इसके बाद वो वापस से अपने वो जो जो पुराना शेप हमें देखने को मिलता था, उनके सिक्स एब्स देखने को मिलते थे, वो चीज़ें वापस यहाँ पर लाने की कोशिश कर रहे हैं शेमस, और अपने बॉडी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वर्क करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप लोग सीरियसली देख सकते हो। तो भाई यही बहुत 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 पैशनेट बंदे हैं शेमस, मतलब देखने से ही लग रहा है। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है Solo Sikoa को लेकर। तो भाई Solo Sikoa को लेकर एक बहुत ही फनी अपडेट है। फनी अपडेट इसलिए कि भाई भाई Solo Sikoa का लूजिंग स्ट्रीक चल रहा है, पता ही होगा आप लोग को, जॉन सीना के मैच जीतने के बाद उसके बाद से Solo Sikoa एक भी मैच नहीं हारे, एक भी मैच मतलब नहीं जीते, सब हारते गए। तो Solo Sikoa अभी उनका जो लूजिंग स्ट्रीक है वो कंटिन्यू होते हुए दिखाई दिया और चालीसवां मैच वो लगातार अपना हारते हुए दिखाई दिए। यस, चालीसवां मैच अपना लगातार हारते हुए दिखाई दिए और अठारह मैच लगातार एल ए नाइट ने Solo Sikoa को हराया भाई। अठारह मैचेस लगातार Solo Sikoa को एल ए नाइट ने हराया, ये गजब की बात है। तुम समझ रहे हो भाई, क्या एल ए नाइट और Solo Sikoa का जब मतलब मेन रोस्टर के अंदर फ्यूड होगा तो क्या मुंह लेके आ भाई Solo Sikoa जाएंगे एल ए नाइट के सामने। वैसे मेन रोस्टर और लाइव इवेंट्स का कोई मतलब अता पता मतलब नहीं रहता, बट फिर भी जिस तरीके से सारी सिचुएशन है ना, बहुत ही घटिया, बहुत ही बेकार देखने को मिल रही है। तो I hope so कि Solo Sikoa का कुछ अच्छा इलाज किया जाए और वो मैचेस जीते। बड़े से वो तहलका तो मचा रहे भाई रोस्टर के अंदर, मतलब सबका खून वून निकाल दे रहे, फोड़ फाड़ दे रहे, बट I hope so कि उनकी विनिंग विनिंग उनको विन होते हुए दिखाई दे, वो मैचेस जीते हैं। ये हारने और, और सर फोड़ने से कुछ नहीं होगा यार, मैचेस भी जीतो तभी ना रोमन रेंस जैसा रिकॉर्ड बनेगा, तभी ना नेक्स्ट ट्राइबल चीफ बनोगे। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है हमारे प्यारे Finn Balor को लेकर। तो भाई Finn Balor इनको लेकर फेस टर्न टीज होते हुए दिखाई दिया है। तो आज का जो लाइव इवेंट देखने को मिल रहा था उसके अंदर हमें यहाँ पर सैमी जेन के साथ में मतलब हैंड रेस करवाते हुए दिखाई देते हैं Finn Balor, और क्लियरली यहाँ पर देखने को मिल रहा था कि भाई क्या Finn Balor का फेस टर्न होते हुए दिखाई दे सकता है। और ये टीज है, ये टीज है कि भाई Finn Balor आगे चल के एक फेस सुपरस्टार बन सकते हैं। जिस तरीके से यहाँ पर हैंड रेस करते हुए दिखाई दिया सैमी जेन, एक बेबी फेस सुपरस्टार, मतलब जो कि बहुत ही बड़े रॉ के बेबी फेस सुपरस्टार बन चुके हैं, उन्होंने यहाँ पर हैंड रेज किया है Finn Balor का। तो क्लियरली यहाँ पर मैसेज है कि भाई Finn Balor का फेस टर्न होने वाला है और Damian Priest as a heel superstar होंगे और Finn Finn Balor versus Damian Priest की आगे चल के राइवलरी चलते हुए दिखाई देगी। That's locked, वैसा कि मैंने आप लोग को बताया था। एंड I hope so कि कुछ काफ़ी इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग देखने को मिले जब सेमश मतलब सॉरी डेमियन प्रीस्ट और Finn Balor की राइवलरी स्टार्ट हो तब। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो बात कर लेते हैं यह है CM Punk को लेकर। तो भाई क्या CM Punk जीतते हुए दिखाई दे सकते हैं मनी इन द बैंक 2024? अब जैसा कि आप लोग को पता है कि भाई क्लैश एट the castle तक जो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग हो सकता है कि हमें यहाँ पर Drew McIntyre again once again champion बनते हुए दिखाई दे जाएं। तो भाई क्या ड्रू मैकिंटायर का पाथ रोकने के लिए वापस से मनी इन द बैंक मतलब किसी ऐसे बंदे के हाथ में जा सकता है जो कि ड्रू मैकिंटायर को काफ़ी बुरी तरीके से मैच कॉस्ट करवा सकता है, और वो सुपरस्टार ऑब्वियसली हम सभी लोग जानते हैं वो कौन है, वो है CM Punk. तो क्या हो सकता है कि CM Punk इस बार मनी इन द बैंक जीतते हुए दिखाई दे जाए? यस ऑब्वियसली हो सकता है। मतलब एक ऐसे भी, वो भी एक ऐसे कैंडिडेट है जो कि money in the bank winner होने के काफ़ी अच्छे खासे दावेदार हैं। तो ऐसे में यहाँ पर WWE इनके ऊपर चांस ले सकती है, CM Punk को मनी इन द बैंक जितवा सकती है और जितवाने के बाद बहुत ही जल्द कैश इन भी करवा देगी जो कि ड्रू मैकिंटायर के ऊपर, एंड जिसके बाद CM Punk हमें WWE world heavyweight champion बनते हुए दिखाई दे जाएंगे।
तो कुछ सिनेरियो ऐसा देखने को मिल सकता है जिससे हमें CM Punk और ड्रू मैकिंटायर की जो राइवलरी है वो और भी लॉन्ग टर्म बनते हुए दिखाई दे सकती है। तो I hope so कि कुछ तगड़ा ही देखने को मिले भाई इन दोनों के बीच में, क्योंकि CM Punk जिस तरीके से भाई ड्रू मैकिंटायर के रास्ते का रोड़ा बन रहे हैं वो वो सब कुछ मतलब क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि इन दोनों का जब भी मैच होगा काफ़ी खतरनाक होगा और मज़ा, एंटरटेनर, एंटरटेन मतलब सब कुछ होगा भाई, सब कुछ वहाँ पे होगा। तो let's see क्या होता है। बाकी बढ़ लेते हैं, वैसे मेन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है Solo Sikoa और Paul HEYMAN को लेकर। तो क्या Paul HEYMAN ज्वाइन करते हुए दिखाई दे सकते हैं Solo Sikoa को? अब जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं Paul HEYMAN का हमेशा से इतिहास रहा है, उन्होंने फेस सुपरस्टार का कम साथ दिया है, हील सुपरस्टार का सबसे ज़्यादा साथ दिया है। तो अब यहाँ पर रोमन रेंस का तो फेस टर्न होते हुए दिखाई दे रहा है, तो ऐसे में Solo Sikoa जो कि एक मेगा हील बन चुके हैं, तो क्या Paul HEYMAN यहाँ पर टर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं रोमन रेंस के ऊपर और ज्वाइन कर सकते हैं Solo Sikoa को? वेल, इसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी अच्छी खासी बन सकती है और इसको लेकर काफ़ी अच्छा खासा रूमर्ड भी है कि मे बी Paul HEYMAN भी अपना साइड लेते हुए दिखाई दे जाए, जहां पर वो Solo Sikoa को सपोर्ट करें एंड रोमन रेंस के आने के बाद रोमन रेंस को धोखा दे दें, ऐसा कुछ हो सकता है। यानी कि भाई साहब तुम समझ सकते हो Paul HEYMAN एक ओएसए सुपरस्टार बन सकते हैं, जो कि भाई अपने एक बंदे को जो कि साथ में उनका सपोर्ट किए वो फेस बन गया और उसके बाद फिर उनके ऊपर अटैक कर दिया। तो एक्सपेक्ट the unexpected. बाकी आप लोग का क्या ओपिनियन है भाई इन सारे अपडेट्स को लेकर, क्या कहना चाहोगे, क्या ओपिनियन है, सब कुछ कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। बाकी Twitter, Instagram, WhatsApp चैनल सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके आप लोग जरूर फॉलो भी कर सकते हो। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
हर बार ये गेम करे खून मेरा बॉयल करे, लिखनी है कहानी मुझे बोलो ना जुबानी, इन्हें ले लिया सौ फेरा दिखता ना इनका सवेरा, वर्ड्स और रीलोड स्टार्टअप।